वीडियो शुरू करने से पहले एक नोटबुक और पेन लेकर बैठें और अहम निकात को अपने नोटबुक में नोट करें।
अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम ज़मीन की गर्दिश इस सबक के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। बच्चों, ये ज़मीन की गर्दिश क्या है ये समझने से पहले हम महवर और महवरी गर्दिश इसके बारे में समझ लेते हैं। तो आइए देखते हैं। ये तस्वीर जो आपको नज़र आ रही है यह है लट्टू, जिसे आप भौरा कहते हो। जब हम इस भौरे को घुमाते हैं तो ये एक ना नज़र आने वाली लकीर के गिर्द घूमता है, जिसे हम कह सकते हैं कि ये अपने महवर पर घूम रहा है, अपने महवर पर गर्दिश कर रहा है। यानी अपनी जगह पर रहते हुए इस तरह से घूमना ये महवरी गर्दिश कहलाता है। उम्मीद करता हूँ आपको महवरी गर्दिश समझ गया होगा। हमने ये मिसाल इसलिए ली क्योंकि हमारी ज़मीन भी इस तरह इसी तरह अपने महवर पर अपनी जगह पर गर्दिश करती है, तो ज़मीन का अपने ही गिर्द घूमना महवरी गर्दिश कहलाता है। अब देखते हैं आगे। आप लोगों ने ग्लोब देखा होगा। ग्लोब कहते हैं ज़मीन का एक मॉडल एक बनाया जाता है, उसे हम ग्लोब कहते हैं। ग्लोब को अगर हम अपनी जगह पर घुमाएं तो उससे भी आपको ज़मीन की गर्दिश, ज़मीन की महवरी गर्दिश का अंदाज़ा हो सकता है। अब देखते हैं ग्लोब में जो ऊपरी हिस्सा है उसे हम नॉर्थ एन से ज़ाहिर करते हैं। इसका मतलब होता है शुमाल। ये पहला हिस्सा कुतुब शुमाल यानी कि नॉर्थ पोल कहलाता है और इसके नीचे का जो हिस्सा है वो उसे हम एस यानी कि साउथ, कुतुब जुनूबी यानी जुनूब का हिस्सा इससे ज़ाहिर करते हैं। अब ये शुमाल और जुनूब इन दोनों के दरमियान में ना नज़र आने वाली एक लकीर खींची गई है, एक फ़र्ज़ी एक ख़याली लकीर खींची गई है जिसका नाम हमने ख़त उस्तवा दिया है। ख़त उस्तवा कहते हैं कि शुमाली और शुमाली कुतुब और जुनूबी कुतुब के दरमियान में ना नज़र आने वाली एक फ़र्ज़ी यानी कि ख़याली ख़त, उसे हम ख़त उस्तवा कहते हैं, जो ज़मीन को दो बराबर हिस्सों में, दो मसावी हिस्सों में तकसीम करता है। अब इसकी वजह से ऊपर का जो हिस्सा है वो शुमाली निस्फ़ कुर्रा और निचला हिस्सा जुनूबी निस्फ़ कुर्रा कहलाता है और दरमियान से गुज़रने वाला ख़त ख़त उस्तवा कहलाता है। अब हम दिन और रात इसके बारे में मालूमात हासिल करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारी ज़मीन अपने महवर पर गर्दिश करती है, तो होता कुछ इस तरह से है कि ज़मीन पर जो सूरज की रोशनी पड़ती है, जिस जगह पर रोशनी पड़ती है वो हिस्सा रोशन होता है, यानी वहाँ पर दिन होता है, और ज़मीन आहिस्ता आहिस्ता अपनी जगह पर घूमती है। इसकी वजह से रोशन हिस्सा अंधेरे में चला जाता है और अंधेरे वाला हिस्सा उजाले में आ जाता है। तो जहाँ पर उजाला था, जहाँ पर दिन था, वहाँ पर रात हो जाएगी और जहाँ पर रात थी, जहाँ पर अंधेरा था, वहाँ पर दिन हो जाता है। तो इस तरह से दिन और रात का तसव्वुर आप लोग इसके ज़रिए समझ सकते हैं। और एक बात मैं आपको और बताता चलूँ कि जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी ज़मीन मगरिब से मशरिक़ की जानिब घूमती है। अब देखते हैं हम अगला टॉपिक, तुलू आफ़ताब और गुरूब आफ़ताब। तुलू आफ़ताब सूरज का निकलना, गुरूब आफ़ताब सूरज का डूबना। जी हाँ, जैसा कि आपने तस्वीर में देखा, अब हम इसकी तफसील इसके आगे से देखते हैं। तुलू आफ़ताब को समझने के लिए हम एक ग्लोब पर एक टिकली लगा देते हैं और ग्लोब पर ग्लोब को आहिस्ता आहिस्ता घुमाते हैं। तो इसमें होता यह है कि रोशन हिस्सा अंधेरे में जाएगा और अंधेरे वाला हिस्सा दोबारा से रोशन हो जाएगा। तो ये पहले बारह घंटे का जो वक्फ वक्फ़ा गुज़रेगा जिस पर ज़मीन पर उजाला होता है, और उसके बाद का जो वक्फ़ा गुज़रता है बारह घंटे ज़मीन पर अंधेरा होगा। और आप गौर करेंगे तो टिकली को दो एक उजाला और अंधेरा इस तरह से मुकम्मल करने के लिए 24 घंटे का वक्त दरकार होता है। इस 24 घंटे को एक यौम यानी कि एक दिन कहते हैं। हम कह सकते हैं कि हमारी ज़मीन को महवरी गर्दिश यानी अपने महवर पर मुकम्मल तौर पर एक मरतबा घूमने के लिए जो वक्त दरकार होता है वो एक दिन का होता है, एक यौम का होता है। एक मरतबा फिर से इसे नोट कर लीजिए कि ज़मीन को अपने महवर पर गर्दिश करने के लिए 24 घंटे का वक्त दरकार होता है, यानी उसे 24 घंटे लगते हैं। 24 घंटे में ज़मीन अपने महवर पर एक गर्दिश मुकम्मल कर लेती है। इस, इसे हम इस मिसाल के ज़रिए देख सकते हैं। अभी आपने देखा कि एक यौम यानी कि एक दिन किस तरह से मुकम्मल होता है। दिन और रात मिलाकर 24 घंटे का वक्फा गुजरता है। ज़मीन अपनी जगह पर एक चक्कर मुकम्मल करती है, उसे हम एक यौम कहते हैं, जिसके लिए इसे 24 घंटे का वक्त दरकार होता है। अगर हम इसे 24 बराबर हिस्सों में तकसीम करें तो एक हिस्सा एक घंटा कहलाता है। अब देखते हैं साल ये किस तरह से होता है। आप जानते हैं कि ज़मीन अपने महवर पर गर्दिश करते हुए सूरज के अतराफ़ भी गर्दिश करती है, यानी कि ज़मीन सूरज के मदार पर गर्दिश करती है। इसे ज़मीन की मदारी गर्दिश कहते हैं। अब इसे हम इस तस्वीर के ज़रिए समझने की कोशिश करेंगे कि ज़मीन की मदारी गर्दिश क्या है। ज़मीन का अपनी जगह पर गर्दिश करना महवरी गर्दिश कहलाता है, जिसे एक दिन में वो अपनी जगह पर घूमकर एक चक्कर मुकम्मल कर लेती है। ज़मीन अपने महवर पर गर्दिश करते हुए सूरज के अतराफ़ चक्कर लगाती है, यानी ज़मीन, इसे हम ज़मीन की मदारी गर्दिश कहते हैं। ज़मीन को मदार की गर्दिश करने के लिए एक साल का वक्फ़ा दरकार होता है, जो तकरीबन 365 दिन 6 घंटे का होता है। ग्रेगोरियन कैलेंडर के मुताबिक ज़मीन सूरज के अतराफ़ गर्दिश करने के लिए 365 दिन 6 घंटे का वक्फ़ा लगाती है। अब लीप ईयर और लीप साल ये क्या होता है, इसके बारे में हम अगली वीडियो में तफसील से मालूमात हासिल करेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया।
इस वीडियो के दो पार्ट्स अभी भी बाकी हैं। वीडियो कैसी लगी अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए।